पिर से जाना है तो मुझे पास साल पहले मैंने देखा था यहां के खरेक केसर वाला आम केसर आम उस समय मुझे बताया था ड्रेगन फूट अब तो कमलम नाम रख दिया उसका कमलम यहां का अनार यहां का मुरूद सच मुझ मैं कच्छ की सान पर यहां का प्यार तो अद्वुत है कच्छी जा जाते कच्छ वाले मैं नया इतिहास रच देते हैं दुनिया फिर मैं भैले हुए मैं आपकी दिल से चत करता हूं और एक और वचन देता हूं नरेंद्र भाई जी के भागिड़त प्यासों से नर्मदा जी का पानी कच्छ में आया है मैं मध्ध प्रदेश में रोज पेड़ लगाने की बात कि रोज तीन पेड़ तो लगाते हूं और जंदा को मैं नावान क्या देगों भैई मैं रोज लगाता हूं तुम जनम दिन पर लगाओ मेरी जैन वर्सदी साधी की बर्दगाट पर लगाओ बेटा बेटी के जनम दिन पर लगाओ पूरवजों की माता पिता की इस्वर्ती में लगाओ पेड़ लगाने से बड़ा फुन्य और कोई दूसरा नहीं है क्योंकि पेडल हमें आक्सिजन तो देते ही है लेकि नर्मधाजी का जल पानी नर्मधाजी कोई गलेशियर से नहीं निकलती मदवलेस के अमरकंटक से नर्मदा जी प्रिकट हुई नर्मदा जी में पानी जल की धार इसलिए रहती के दौनों किनारों पर बड़े बड़े साल के ब्रच्छ है और बाद में बून्द बून्द करके छोड़ते रहते जड़ों से तो नर्मदा जी में पानी पहता रहता है पेड है तो नर्मदा जी है और जबने नर्मदा सेवा यात्रा की थी और दस करोड पेड एक दिन में नर्मदा के किनारों पर रोपे थे े दौनों किनारों से लेकिन फिर दिनWowजी एक दिन लगाका है क्र तू लगायगी तो बर्श्यदे पे लगाई से तक मदुप्विजज में हाल यह मaldiv.Nam Juid नभौाई लगातर। उधस्तीं। То प Volkswagen अम Tada Да वैं ममा अमने घने भाई पक्की नेरे कैनाल आपने बनाई कच्छ भुजा पानी ले गए मैं नर्मदा जी में मदपदेश से पानी की कमी नहीं आने दूंगा लेकिन ये कांगरेशी बड़े कलकार है यह मुझे मदपदेश में गाली देते रोज पानी पीपी के यह गुजरात पानी जाने दे रहा है अरे मैं इनका गुजरात पर पाकिस्तान है क्या गुजरात भी तो हमारा है हम सब भारत मा के लाल भेदभाव का कहा सवाल सरदार सरोवर बना तो गुजरात को पानी मिला मधपदेश को विजली मिली दोनों को मिल गया भाई लेकिन ये कांगरेशी मेगा पाट कर जैसे लोग रोज अंदोलन रोज अंदोलन नर्मदा बचाओ नर्मदा बचाओ अरे हमका नर्मदा जी तो देश बचाएगी तुम क्या नर्मदा बचाओ की बात कर तो प्रोज पानी पीकी पीपिगे मुझे गाली देते लेकिन उसी नर्मदा जी के चलने मेरे बेहनों और भायों ये हमारे प्रधान मंत्री जी की संकल्प सक्ती थी कि आज पूरे कच्छ की तस्वीर बदल दी है हमारे परिस्मी किसान अलग लगतर है कि फोरों का उत्पादन कर रहे हैं आप उन्नत खेती कीजिए नर्मदा जी का पानी आता रहीगा मेरे बेहनों और भायों गुजरात की धर्ती बड़ी पवित्र धर्ती और भुझपुरा में तो स्याम जी कृष्ण मर्वा सुपरसिद्ध इकरांति कारी कोई अंग्रेजो ने की तस्तरी में रखे आ जाली भेट थोड़ी की थी हजारों कांझी कारी हस्ते हस्ते फासी के फंदों पर जूल गए थे और जब फासी के फंदा चूमने जाते थे तो डर से पैर नहीं कापा करते थे उनके एक हाथ में गीता होती थी, मौसे भारत माता की जैकाउद रोख निकलता था, और रिदे में दिर संकल्प होता था, वो मरते समय भगवान से यही प्रात्ता करते थे कि मरने के बाद हम फिर से जनम लें, इसी भारत भूई पर जनम लें और तब तक पैदा होते रहें, जब तक ये देश सतंत्र ना हो जाए, भारत माता आजाद ना हो जाए, क्रांतिकारी गाया करते थे सर्फ और उसी की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं, देखना है जोर कितना वाजवे का दिल में हैं, वक्त आने दे बता देंगे तुझे आसमा, हम अभी से क्या बता हैं, क् दिल में हैं, सब कुछ ने उचावर कर दिया, और मुझे गर्वे कहते हुए, कि नरेन रहाई, आपका भिनंदन करता हूँ, उनके अस्ती कलस को आप लेके गुजरात के इस पवित्र धरती पर आए, कांग्रेस सहीतों का अपमान करती है, कांग्रेस की सरकार रही को हमें यही पढ़ाया गया, देश को आजा दे, इंद्रा जी ने दिलाई, नेरू जी ने दिलाई, और कोई को याद ही नहीं करते दे, कल अपमान किया रहुल गांधी ने, स्वातंत्र वीर सावरकर का अपमान, दो-दो जनम की सजा जिने मिली थी, काला पानी, काला पानी की सजा जिनने का दिला, देश के लिए सब कुछ लुटा दिया, वैंसे स्वातंत्र वीर सावरकर का तुम अपमान करते हो, रहुल गांधी, कांग्रेसियो, यह देश तुमें कभी माफ नहीं करेगा, और अपमान करना तुम इनके सुभाव में, इनके नेता, रोज नरेंदर भाई का अपमान करते हैं, और नरेंदर भाई तो प्रधान मंत्री है, उनकी मा जब हम देखते हैं, तो हिरदय सुद्धा से भर जाता है, देभी है वो, तुम मा का भी अपमान करते हो, कि अधिन मेरेंद्र भाई का पानी गुजरात का अत्मान है और गुजरात की जंता राहुल गांदी इसे कभी सहर नहीं करेगी कभी स्विकार नहीं करेगी आज मुझे आपने गीता की पृति भैट किये दन्यबाद देता हूं कि अधिता में भगवायश्री कृष्ट्य कहा यदा यदा धर्म से गिणा निर्भवत इभारता अव्युत्धानम धर्मत से ददात्मान मं से जाम्यंक परित्रानाई साधुनाम बिनासाईच अदूस्कताम धर्म सस्थापनार्धाय संथवादी युगे-युगे जब जब धर्म की आनी होगी अधर्म बढ़ेगा, पाप बढ़ेगा अधर्मी बढ़ेंगे तब तब धर्म की रख्षा के लिए और दुस्टों के सम्हार के लिए मैं बार बार इस धर्ती पर आमूँगा ये कनहिया ने कहा था और सच्वित में जब गुजरात की इस धरा को देखता हूँ तो तीन महापुरुस मुझे यादाते महत्मा गांधी सत्व रहिंसा का मार्य पूरी दुनिया को दिखा दिया और आजादी ले ली अंग्रेजों से एक अधुत रत्म गुजरात में किबल देश को ने पूरी दुनिया को दिया सरदार बल्लब भाई पटेल जिन्हों ने पूरे हिंदुस्तान को एक कर दिया एक साड़े पांस सो से ज़्यादा देशी रिजायसत है अगर इकठी करने का चमतकार किया तो सरदार बल्लब भाई पटेल ने किया उनके कारण भारत का आज ये स्वरूब है कांग्रेसी उन्हें याद नहीं करते हैं कि सर्दार वन्लब भाई पड़े लोहपुरों और दीसरे नरेंद्र भाई पूरे दुनिया में भारत का मान, सम्मान, साल मैं पहले भी मुखमंत्री था जब कांग्रेस की सरकार थी दुनिया के किसी देश में जाते थे तो कोई मान, सम्मान और इज़्जत नहीं बची थी अमारे देश के इंडिया से आये हैं मतलब करफसर, रिष्टा चार, गडबरी गडबर, प्रधान मंत्री उस समय मोनी बाबा थी, वो बोलते ही नहीं थे, जो कुछ करती थी माँ और बेटे ही करते थे, प्रधान मंत्री के सामने कागज भार के राहुल बाबा भैक देश की इज़त नहीं लुपाले दिएन दंदर दी, 24 पहले का भारत था, आज जब दुनिया में जाते तो सच मुछ में कहते हुए गर्व होता है, नरेंधर भाई ने एक सक्तिसाली भारत, एक मैभबसाली भारत, एक गोरबसाली भारत, एक संपन्य भारत एक सक्तिसाली भारत का निर्वान किया है आज दुनिया भारत के बिना चल नहीं सकती है और उतका उधारन जे यूक्रेन का और रूस का यत यूत हो रहा था हमारे बच्चे भद के हजारों जो पढ़ाई कर दे गए ते सब चिंते थे बच्चे निकलेंगे कैसे तो बच्चों ने भी तिरंगा हाथ में ले लिए और तरंगा लेके आगे बढ़े तो रूस ने भी का रोक दो हतियार मत चलाओ यूक्रेन ने भी का यो दिवराम रुग्याओ ये तिरंगा लेके इंडिया के बच्चे जा रहे हैं इनको जाने दो और हमारे पीछे भ गर्व होता है हम यह आज हमारे देश की स्थिति है पुतन ही कहते मोदी मोदी और बाइडिन कहते मोदी मोदी ढदी यह चमतकार नहीं तो क्या अप गहलाई को सोचके देखिए जगा है आज दुनिया भारत को नकार नहीं सकता है नरेंद्र भाई आज दुनिया का देत्रत्व कर रहे हैं और लोगों को उम्मीद है कि यूक्रेन रूस में अगर सामकी होगी तो वो है कही नेदा कर सकता है और वो है नरेंद्र भाई गीता में जो बात कही थी यदा यादा ही धर्मस्या भगवान किसी न किसी रूप में आते हैं सच मुझ में भारत को भगवान का बरदान है नरेंद्र भाई मोजी उनके नेत्रत में देश आगे बना है गुजरात खुस है गुजरात खुस इसलिए है कि नर्मद अमईया का पानी आखरी कोने तक पहुंच रहा है नरेंद्र भाई के नेत्रत हो गया है गुजरात खुस है एक सुग्यासी अभिहम हेल्प लाइन के कारण यहां के भाई बहन सु रख्यत है गुजरात खुस है जोंको गुजरात पावर जनरेसन और स्वक्षा सरवे में देश में अगरणी पंक्ती बखाए गुजरात खुस है देश में सोलर पावर पालसी बनाने वाला पहला गुजराद खुशे क्योंको गुड गवर्नेंस इंडेक्स में लाजिस्टी पर्फॉर्मेंस में गुजराद नंबर बन है। गुजराद खुशे क्योंकि एक्सपोर्ट और एवडियाई इंफ्रो में गुजराद देश में सबसे आगे है। गुजराद खुशे क्योंकि पहले के बन नो मेडिकल कॉलेज थे अब गुजराद में तीस मेडिकल कॉलेज हो गए। गुजराद खुशे क्योंकि ODF स्टेट है यह गाउं गाउं और घर घर में बिजली पहुचाई के। राहुल गांधी गुजरात खुस है इसलिए को गुजरात जिप मैनुफेक्चरिंग का हब बन रहा है मेरे प्रिये बेहनों और भाईयो गुजरात खुस है क्योंकि जोती ग्राम योजना से यहां गाउं गाउं में बिजली पहुचाई गई गुजरात खुस है इसलिए खुस है कि सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम गुजरात में बनाएं गुजरात खुस है क्योंकि पहली बुलर्ट ट्रेंड गुजरात से चलने वाली है गुजरात खुस है सौमनाथ बाबा गर्ण सर्मा अमबा जी की सीज़ चेतर को भब्ब और दिब्ब बनाया गया है बाब बुजी जी सौमनाथ कासी काली डोर केदार नाथ और मेरे उज्जैन के बाबा महाकाल का महाकाल महालोग पहले कभी ये काम करती थी सरकारे क्या मंदिर में नहीं जाते थे और कई नेता तो कहते थे आयोध्या मैं राम जी का मंदिर काय को बनाओ भात वास्पताल बना दो कोई को ते कहता थे डालेट बना दो जो विरोध करते थे केजरी वाल जैसे नेता के मंदिर काय को बनाओ आज वोई केजरी वाल कहते हैं कि नोट में लक्ष्मी जी और कनेश्ची छाप दो वारे पल्टूरामी कल कुछ कहते हैं आज कुछ कहते हैं नकली सूरत सामने आए असली चहरा छुपा रहे हैं ये नाटक नो तंकी करने वाले रोज जूट बोलते हैं, रोज जूट, एक दिन कुछ कहते हैं, दूसरे दिन कुछ कहते हैं, भुचपुरा के मेरे बहनों और भाईयों, नरेंद्र मोदी है, कल्प ब्रक्ष, जो जरुवत है वो ही मिलेगा, और केजरी बाले बबूल का पेड़ केवल काटे ही गरेंगे, राहुल बाबा खर्पत बार है, यह भसली खराब कर देगा, यह कांग्रेस, यह आप, यह देश से संतोस और चैन साफ कर देगे, क्या किया कांग्रेस तें पचास साथ आज किया, कोई मुझे बताए, किया क्या कांग्रेस तें, गुजरात को सबावर बरबाद करने का काम किया, गुजरात को बदनाम करने का काम किया, पर अब दोनों से अपने दिखा रहे हैं, सब कुछ फ्री में देदेंगे, करजा मां भाया मदप्रेस में आए थे सवा साल के लिए सवा साल में जनता किया हालत हो गई कि मर गए मामा लोटिया मामा बापिस आजा और या मामा क्या कांग्रेस की आगे छोड़ चाहिए इस तीवाते देंकि विदाइच बढ़िया है कि हमें कमनात्य किसंग नहीं ना हमें तो मामा किसंग जाना है और जब तुनाओं लड़े तो जनता ने हजारों वोटों से साथ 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 सतर सतर हजार से जिता के भेज़ दिया कांगरे साफ हो गई एक बाता पूरा ने क्या है अब फिर कह रहे हैं बेरोजगारी भत्ता देदें कि क्या ग्राजिस्थान में दिया तुमने ति चर्द्ट्रा ने अब बेरोजगारी भत्ता दे दो ने ने रोजगार दे रहे हैं इनका रोजगार क्या दोगे वह लिवद्टों को ढोल चराने के ट्रेइनिंग देंगे पर है यह थोर्ड़ाओ दोल बजाओ सबसार में जन्दा रसाप कर दिया यह जूटे बादे करने वाले अजया हालत यह के यहां भी अब कांग्रेस में बचा क्या है हमारे यहां के रिजेक्टेड माल को ला रहे है पुराने कांग्रेसी अंदर बेटे-बेटे कुसमुसा रहा है अब देखेंगे कांग्रेस के हालती हो गई है एक दिल के तुक्रे हजार हुए कोई इधर गिरा कोई उधर गिरा अगे करेंगे का उम्मीद पार तक नहीं है यह पार्टी यह भारती जन्ता पार्टी कि यह पार्टी है भाई तेह कर दिया के पुराने मंत्री अब कोई मंत्री नहीं बनेगा नयों को मुखा देंगे कोई महिम्मत है यह कर सकती तो भार्टी जन्ता पार्टी करते हैं और हमारे भी उन्यता होने दिर से स्वीकारी के ठीक है हमारा नंबर हो गया दूसरे को आने दो क्या दिकतता साथ कि एक कारी करता है लिए दूसरे को जान दो परिसानी का था सब को काम करने का मुक्त है उसलिए आज मैं आप से निवेदन करने आया हूँ ये सपने बहुत दिखाएंगे मुंगेरी लाल सपने दिखाओ, सपने देखो अब ये मांदारी की बात करता है केजरी बाद एक मंत्री जयल में एक देर के दर्वजे पकड़ा हुआ है बता हुआ है अब वो कौन साथ ठागे, कौन सुकेश क्या नाम उसका, पढ़ाओगा सुकेश वो क्या राइद रेगया, इत्ते करोड लेगया केजरी बाद में से हमने क्या रभा क्या रहे है ये नरंद भाई का मुकाबला करेगी नरंद भाई देन एक नया इतिहास रचा है अरे कस्मीर में धारा 370 पत्ता, हम नहीं लोग कहने रगे कि हटेगी बटेगी नहीं है, ये तो द्रीजित वापन क्या पे रहते, और देश में ये चर्चा होती थी, ये नहीं हो सकता कस्मीर में कस्मीर में रोकते थी, हाग लग जाएगी खून की नदियां बह जाएगी नरेंद्र भाई और अमिर भाई ने धारा 375 पैटी से हटा दी, पत्ता भी नहीं खड़ता धारा 370 कटम तीन तलाग कटम मुस्लिम बहनों के साथ भी अन्यानी अच्छा, लोग मंदिर के बारे में भी यह कहने लगे थे, भारती जन्ता पार्टी वाले कहते रहते, मंदिर बहीं बनाएंगे कांगरेशी कहते थे, राम लला हम आएंगे, मंदिर बहीं बनाएंगे, लेकिन तारीक नहीं बताएंगे हम प्यारोप लगाते हैं तारिक नहीं बताएंगे अब देख रो तारिक धूम नाम से बना है और जन्वरी 2024 पर उद्गातन हो जाएगा राम लला विराजमान हो जाएगा कौन कर सकता है देश आगे बढ़ रहा है पर देश आगे बढ़ रहा है किसानों गरीबों जन्ता हो अरे गरीबों को फ्री मेर असन राम की चड़ाई है राम कोई खेद खावरी चड़ाई है भर भर पेट ले जाओ पर कौन कर सकता था बताएगा जिनके पास मकान नहीं गरीव लेओ मकान पुर्धान मंत्री आवास योचना बीमार हो जाओ तो आइसमान कार्ट पांच लाक रुपे दक्का प्राइबेट अस्पताल में भी इलाज फ्री में होगा रोटी कपड़ा मकान पढ़ाई दवाई पर मेरी बेहनों को जला रसोई गैस कनेक्शन आखें फूर जाती थी चूले के धुआ से कभी बेहनों के दर्द को किसी ने समझा है कि समझा तो नरंदर भाई में समझा भारती जनता भाई की सब्कार ना समझा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यूँ में आए तो बेटियों ने मेरा तिलक लगाए मैं रोज मद्र पुदेश में जब भी सरकारी काईरिक्रम होते हैं मैं बेटियों के पैर्द होता हूं और उस पानी को अपने माध्य पर लगाता हूं उसके बाद हमारा काम सुरिय कि बेटी हमारे लिए देवियां एलाडली लक्ष्मी जैसी योजिना मद्र पुदेश न बढ़ाईये हैं मा बेटी बहन का अपमान सहन नहीं करेंगी और इसलिए अगर कोई बिटिया को गलत नजर से देखेगा किसी ने दुराचार कर लिया तो सीदे फांसी के फंदे पे लटकाया जाएगा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अगर योजनाव जिनाओंगा तो आधी रात हो जाएगा गुज्रात का जो विकास हुआ है कि गुज्रात के विकास की गाथा आज पूरे देश में पूरी दुनिया में च्छाई हुआ है गुज्रात मॉडल अधुद मॉडल पूरी दुनिया इसकी नेकल कर रही है जन सकती जान सकती उड़ जा सकती जल सकती और रच्छा सकती इसका बहतर इस्तेमाल करके मॉडी जी ने बना दिया गुज्रात मॉडल अब पूरा देश और दुनिया गुज्रात मॉडल आज देख रहा है और उस पे चलने की कौसिस कर रहा है मैं भुच्पुरा के बहनों और भायो मानभी के बहनों और भायो आपसे निवेदन करने आयाऊं कांग्रिस के पासों केजणी बाल के पास कुछ नहीं जूटे बादे करेंगे और कुछ दिन बिलेगा तो कहेंगे जाती बात सलाएंगे जातिवाद में राष्टबाद हम सब एक है और शत्री उमीदवार चाहिए तो भारती यंदा पार्टी नगल वगल मख़ड़े किये हैं शत्री यह नहीं किये दोकी है यहां भी जो हमारे विडायकी थे वो दूसरी है किसे दर रहा है वीरन जी उसलिए और कुछ तुम मिलेगा निक ऐसी बातें करेंगे इसलिए मैं आपसे निवेदन करने आया हूँ कि हमसे कोई चूक होगी नहीं मुझे पूरा विस्वाब लेकिन फिर भी मामा आया है तो मामा का फर्ज है कि मैं करे दूँ कि भीया देखो दोके मा मता जाना है पिछली बार नो हजार से जीते दे इस बार बीस हजार पार ले जाना है अनुर्द भाई के कमल के फूल की बटन दबाके रिकास की जो गंगा बह रही है नर्मदा बह रही है कच में भुज में भुजपुरा में मांड़ी में यह बहती रहे है भारती जनता पाईटी को वोट विकास की गारंटी है भारती जनता पाईटी को वोट जनता के कल्यान की गारंटी है और भारती जनता पाईटी को वोट देश की सुरच्छा की गारंटी है पहले पिद्दी पिद्दी से देश हमें डराते थे नरांदर वाई ने कह दिया हम किसी को छेड़ेंगे नहीं लेकिन किसी ने हमें छेड़ा तो हम छोड़ेंगे नहीं सर्जी का लिस्टाइब और इसलिए मैं क्या रहा हूँ आप सब का प्यार और रहांसिरवाद अनुद्द भाई को मिले भारती जनता पारिटी को मिले कमल के फूल की बटन दबे वैंसे तो आप जिताई रहते लेकिन मामा आया है तो भोड़े वहत वोट बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए आप बढ़ाईए मैं आपको आमंत्रित करता हूँ मद्बुदेश आईए महाकाल महालोग देखे बाबा महाकाल के दर्सन करने हमकारिस्वर के दर्सन करने मामा आपका दिल से स्वागत करेगा और मेरी बेहनों आज जा रहा हूं तो मुझे दबेली जरूर मेरे साथ रख आप सबसों जो प्यार और आशीरवाद मिलाए मैं विबूद हूँ आपके प्यार को भूलूंगा नहीं और आप से अपी यही है कि गाओं गाओं जाईए हर द्वार खत्कताईए जो नहीं समझा उसको भी समझाईए कमल के फूर्गी बटन दबाईए अनुद्ध भाई को भारी बोमर से जिदाईए और भूपेंद्र भाई जैसे सहच सरल आम काईल करता मुख मंत्रिया सब्सक्राइए नरेंद्र भाई भूपेंद्र भाई और भाई में हम सब भाई भी और मेरी माई भी सामिल है वो सम्मिल कर अपने गुजराँ को आगे बढ़ाएंगे महां भी मुद्रा निफ्शपण को आगे बढ़ाएंगे जियी लिवेदन करने आया था आपसे वोल ये भारती जंत प्रिपशी को जिताएंगे बोल का सबस्तित ये जघाएंगे कमल का फूल की बटन अनुदाद भाई को अपना विदायक बनाईगे तो मेरे साथ दौन कि ये बहुत भाद ही दौन के भारत माथा की ये बोल के बहुत बहुत दौन के ये कि लग करले मंट में लिए भारत माता की ऐ भात माता की ऐद्र भात-धन्यवाद